Hello friends, welcome back to Active Mind. तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे KVS TGT SCIENCE का सिलेबस अपना कंप्लीट कर रहे हैं। तो इसके पिछले वीडियो में हमने लाइफ प्रोसेस में यहाँ पे डाइजेशन, रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन ये सब डिस्कस कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स, इसके पिछले वीडियो में हमने जो है ट्रांसपोर्टेशन यानी सर्कुलेशन पढ़ा था in the case of human beings, लेकिन आज हमको यहाँ पे ट्रांसपोर्टर, अ, ट्रांसपोर्टेशन पढ़ना है प्लांट के केस में। तो यहाँ पे देखिए ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट ये कैसे कैसे होता है इसको तो हम पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले यहाँ पे हमको ये जानना जरूरी है कि ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स मतलब यहाँ पे किस किस चीज़ का ट्रांसपोर्ट होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आता है हमारा फूड, वाटर, मिनरल, हार्मोन्स। और फ्रेंड्स जो हमारा प्लांट्स होता है वो एयर से क्या लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड ओ टू। और यहाँ पे ये सॉइल से क्या क्या लेता है, जल लेता है यानी एच टू ओ यानी वाटर, और क्या मिनरल। मिनरल में हमारा क्या क्या आ जाता है यहाँ पे, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, ये सब जो है ये प्लांट हमारा ग्राउंड से यानी जमीन से यानी सॉइल से लेता है। अब देखिए यहाँ पे हमको यहाँ पे पढ़ना है क्या, ट्रांसपोर्टेशन। तो यहाँ पे एक ये दो कॉन्सेप्ट आता है, if the distance between two cell is small, अगर, अगर यहाँ पे डिस्टेंस जो है दो सेल के बीच में बहुत ही छोटा है तो क्या होगा, यहाँ पे डिफ्यूजन या फिर ऑस्मोसिस के थ्रू यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन होगा। अब ये स्मॉल लार्ज ये क्या है, मतलब ये सेल के बीच में डिस्टेंस स्मॉल, इसका क्या मतलब। तो देखिए इस तरह से हमारा जो है, मान लीजिए कोई एक प्लांट है, इस तरह से कोई एक प्लांट है। अब देखिए फ्रेंड्स, जब इसमें ट्रांसपोर्टेशन होगी तो यहाँ पे फूड का भी ट्रांसपोर्टेशन होता है, मिनरल का भी होता है, हार्मोन्स वगैरह का भी होता है, और यहाँ पे जल का भी होता है। तो अब देखिए मान लीजिए ये हमारा क्या है, सारा रूट है। अब अगर हमको ट्रांसपोर्टेशन यहाँ से यहाँ से यहाँ तक करना है, मतलब इस यहाँ ग्राउंड से केवल रूट तक करना है, मतलब हमको यहाँ से जो हमारा सॉयल है, सॉयल से यहाँ से कोई सा मिनरल है या फिर वाटर है वो हमको रूट तक पहुंचाना है। तो यहाँ पे डिस्टेंस क्या है, बहुत ही छोटा है। तो यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन किस माध्यम से होगा, डिफ्यूजन या फिर ऑस्मोसिस के थ्रू होगा। लेकिन फ्रेंड्स अगर यहाँ पे डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो, अब जैसे डिस्टेंस ज़्यादा कब होगा, अब अगर मान लीजिए हमको सॉयल से वाटर को हमारे यहाँ मतलब ये यहाँ फूल तक, इसके पत्तियों तक, शाखाओं तक हर जगह पहुंचाना है, तो क्या होगा, यहाँ पे डिस्टेंस बहुत लार्ज हो जाएगा। तो यहाँ पे हमको एक प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन मतलब ऐसा कोई ऑर्गन, ऐसा कोई पार्ट की जरूरत होगी जो कि इसमें ट्रांसपोर्टर, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कर सके। तो यहाँ पे देखिए इफ डिस्टेंस बिटवीन लार्ज, मतलब distance between two cell is large, तो क्या होगा, Because of changes in plant body design, तो यहाँ पे diffusion and osmosis not sufficient, ये सफिशियंट नहीं होंगे, यानी यहाँ पे डिफ्यूजन या फिर ऑस्मोसिस के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो पाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होगा, a proper system of transportation is therefore essential in such situation. ऐसी सिचुएशन में यहाँ पे कोई ना कोई स्पेशल हमको ऑर्गन चाहिए, कोई ना कोई स्पेशल सिस्टम चाहिए जो कि इस ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कर सके। तो यहाँ पे हमको ये पता भी है, हम पढ़ते भी रहते हैं कि जो हमारा जाइलम होता है वो क्या करता है, वो वाटर का कंडक्शन करता है और मिनरल्स का करता है। जो हमारा फ्लोएम होता है वो क्या करता है, फूड का कंडक्शन करता है और ऑर्गेनिक सबस्टांस जितने भी होते हैं उनका कंडक्शन यहाँ पे ये करता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एक बात याद रखना आप, जो हमारा जाइलम होता है, जाइलम क्या करता है, यहाँ पे यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट करता है, you movement नहीं ट्रांसपोर्टेशन, यानी जो हमारा जाइलम है ये यूनिडायरेक्शनल ट्रांसपोर्टेशन करता है। अब ये यूनिडायरेक्शनल का क्या मतलब, मान लीजिए कोई सा हमारा प्लांट है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब ये जाइलम जो है यहाँ से वाटर का कंडक्शन करेगा तो ये ओनली अप यानी ओनली मूव अप यानी केवल ऊपर की तरफ ये मूव कर सकता है। ऐसा नहीं है पानी एक बार ऊपर लेके जाए फिर ऊपर से नीचे लेके आ जाए, ऐसा इसमें सिस्टम नहीं है। ये केवल सिंगल डायरेक्शन में मूवमेंट होता है, यानी अगर पानी जाएगा तो ओनली ऊपर की तरफ जाएगा, वो लौट के दोबारा नीचे की तरफ नहीं आएगा। लेकिन अगर हमारा फ्लोएम जो होता है ये फूड का कंडक्शन करता है तो यहाँ पे जो है वो मतलब हर एक डायरेक्शन में होता है, क्योंकि अगर हमारे पत्तियों में जो है फूड बना तो वहाँ से वो डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेज तक, हमारे फ्लावर्स तक वो कैसे पहुँच पाएगा, अगर उसमें केवल सिंगल ही डायरेक्शन में मूवमेंट होता तो ऐसे तो फूड का ट्रांसपोर्ट हो हो पाना बहुत मुश्किल हो जाता। तो यहाँ पे क्या होता है, बाई डायरेक्शनल होता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक फिगर से दिखाती हूँ अभी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे यह है हमारा जाइलम टिश्यू जो कि क्या कैरी करता है, water and dissolve mineral up, up from root, ये रूट टू अपवर्ड लेके जाता है हमारे जल को या फिर हमारे वाटर को या मिनरल्स को। अब यहाँ पे देखिए ये इस तरह से ऊपर की साइड में ऐसे जाता है, यानी ये क्या हो गया, ये यूनिडायरेक्शनल हो गया और इस तरह से ये स्टेम वगैरह से ऐसे होते हुए चला जाता है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है हमारा फ्लोएम, फ्लोएम टिश्यू। अब ये फ्लोएम टिश्यू क्या करता है, carry food down from leaf. यहाँ पे केवल डाउन लिखा है तो यहाँ पे अप डाउन दोनों हो सकते हैं, यानी ये बाई डायरेक्शनल हो सकता है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि केवल डाउनवर्ड, यहाँ पे बाई डायरेक्शनल ये हो सकता है, यानी अपवर्ड, अपवर्ड डाउनवर्ड दोनों भी डायरेक्शन में मूवमेंट यहाँ पे होगा। तो इसको आप याद रखना। यहाँ पे देखिए जैसे या, ये हमारा लीफ था, यहाँ पे क्या बना, फूड मेड बाय लीफ, और इस तरह से जो है फूड यहाँ से आता है, हर एक डायरेक्शन में बढ़ जाता है। Water and mineral from the soil, तो और वाटर और मिनरल इस तरह से यहाँ पे आते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि why plants have slow transport system. हमारा जो प्लांट होता है इसमें स्लो ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्यों होता है? स्लो एट द मीन्स हम क्या बोल सकते हैं यहाँ पे, जैसे अब, अब हमने कल की वीडियो में क्या देखा था, हमने जो इसके लास्ट लेक्चर में देखा था वहां पे हमने human excretory sorry human circulatory system जो पढ़ा था वहां पे हमने क्या देखा था, बहुत ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर थे। हमारा हार्ट था, लंग था, किस तरह से वहां पे आर्टरी, वेंट्रिकल, वेंस ये सब थे। तो वहां पे क्या था, बहुत ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर था। लेकिन हमारे प्लांट के केस में क्या है, जाइलम है, फ्लोएम है, एक यूनिडायरेक्शनल है, एक बाई डायरेक्शनल है, बस इस तरह से ट्रांसपोर्टेशन होता रहता है। तो वही बोला जा रहा कि हमारे प्लांट में जो है ये इतना स्लो ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्यों दिखाता है, क्यों रखता है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होता है, प्लांट डोंट मूव, ये तो हम जानते ही हैं, हमारा प्लांट जो होता है वो मूव नहीं करता है। Plant body have a large proportion of dead cell in many tissue, और जो हमारा प्लांट होता है उसके बहुत सारे टिश्यूज ऐसे होते हैं जो कि डेड होते हैं। मैंने आपको बताया था कौन सा ऐसा टिश्यू था, स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है, डेड टिश्यू होता है। तो यहाँ पे क्या है, वही बोल, बोला जा रहा है। और स्क्लेरेन्काइमा किसमें पाया जाता है, जो कि बार्क वगैरह होता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, जितने भी स्टेम्स बार्क ये, सॉरी जो हमारा पेड़ के नीचे वाला पार्ट होता है वहां पे बार्क जो लगे रहते हैं, छाल जिसको हम बोलते हैं, वो सब क्या होते हैं, डेड ही होते हैं। वही बोला जा रहा कि प्लांट बॉडी जो होता है वो large proportion of dead cell होता है उसमें, जो कि मैक्सिमम डेड होता है। Hence plant have low energy need, इसलिए जब हमारा प्लांट मूव नहीं करता, उसमें ज़्यादातर सेल्स जो होती हैं डेड ही होती हैं, तो यहाँ पे ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। इसलिए जो हमारा प्लांट होता है ये बहुत ही स्लो ट्रांसपोर्ट सिस्टम यहाँ पे रखता है। अब यहाँ पे देखिए transport of water and mineral, तो अभी मैंने आपको बताया ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर कौन करता है, जाइलम करता है। ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड कौन करता है, फ्लोएम करता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जब हमारा जाइलम वाटर का ट्रांसपोर्ट करता है या फिर मिनरल का ट्रांसपोर्ट करता है तो उस प्रोसेस को हम एक नाम दे देते हैं और उसका नाम क्या है, एसेंट ऑफ सैप। याद रखना, जाइलम जब ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर करता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर और मिनरल, तो इसको हम क्या नाम दे देते हैं इस प्रोसेस को, एसेंट ऑफ सैप। और जब हमारा फ्लोएम जो है वो फूड या शुगर या फिर फोटो एसिमुलेट को वो जो है ट्रांसपोर्ट करता है, उस प्रोसेस को हम क्या बोल देते हैं यहाँ पे, ट्रांसलोकेशन। जो हमारा एसेंट ऑफ सैप है ये क्या है, यूनिडायरेक्शनल। जो हमारा ट्रांसलोकेशन होता है ये क्या होता है, बाई डायरेक्शनल। तो अभी मैंने आपको बताया, ये दोनों आप याद रखना। हमारा एसेंट ऑफ सैप यानी movement of water through xylem क्या है, ये यूनिडायरेक्शनल है। और जो हमारा ट्रांसलोके, ट्रांसलोकेशन है यानी मूवमेंट ऑफ फूड और शुगर और photo assimilate through phloem is called translocation and it is bidirectional process. तो इसको आप याद रखना। तो अब देखिए यहाँ पे ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर कैसे होता है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा जाइलम होता है ये मेडअप ऑफ फोर एलिमेंट, यहाँ जो हमारा जाइलम होता है वो फोर एलिमेंट से मिलकर बना होता है। ये मैंने आपको टिश्यू वाले चैप्टर में पढ़ाया भी है कि जो हमारा जाइलम होता है उसके फोर मेन कंपोनेंट होते हैं। यहाँ पे कौन सा लिविंग, कौन सा नॉन लिविंग, ये सभी मैंने अच्छे से क्लियर किए हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा जाइलम और ट्रेकीड्स होता है वो इस तरह से यहाँ पे ये वेसल्स बनाते हैं और इस तरह से ये जो है मूवमेंट यहाँ पे होता है वाटर का। तो यहाँ पे देखिए कौन कौन से एलिमेंट होते हैं, वेसल्स होता है, ट्रैकिड होता है, जाइलम पैरेन्काइमा होता है और जाइलम फाइबर होता है। तो अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जो एसेंट ऑफ सैप होता है, यहाँ हम इसको डिफाइन कैसे कर सकते हैं। तो the upward movement of water and mineral from root to upper portion of plant against the gravity, यानी जब देखिए ग्रेविटी हमेशा कहाँ लगती है, नीचे की तरफ, और हमारा वाटर का मूवमेंट किधर हो रहा, ऊपर की तरफ। तो ये क्या हो रहा है, ये ग्रेविटी के अगेंस्ट ही तो हो रहा है ना। तो यही यहाँ पे बोला जा रहा है कि जब हमारे वाटर का मूवमेंट होता है यहाँ पे अपवर्ड साइड में, वो भी कैसे, ग्रेविटी के अगेंस्ट, तो हम यहाँ पे क्या बोल देते हैं इसको, यहाँ पे इसको हम बोल देते हैं एसेंट ऑफ सैप। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होता है, तो अब देखिए फ्रेंड्स हमारे सॉइल में क्या क्या है। यह हमारा सॉइल, सॉइल में है हमारा वाटर, जिसका यहाँ पे जो ट्रांसपोर्टेशन होता है किस माध्यम से, ऑस्मोसिस के थ्रू। और यहाँ पे हमारे सॉइल में क्या होता है, मिनरल। अब देखिए यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे ये हमारा जो है प्लांट है, कुछ इस तरह से हमारा जो है यहाँ पे प्लांट है। अब जैसे देखिए यहाँ पे क्या है, वाटर है, हमारे ग्राउंड में यहाँ पे वाटर पड़े हुए हैं। तो अब हमारा जो ये रूट है ये वाटर को एब्जॉर्ब करेगा। क्या करेगा, वाटर को एब्जॉर्ब करेगा। जब वाटर को ये एब्जॉर्ब करेगा तो हम इसको, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, ऑस्मोसिस। यानी जो हमारा रूट होता है वो वाटर को सॉइल से ऑस्मोसिस के थ्रू लेता है। ऑस्मोसिस के थ्रू जो है वाटर का रूट में ट्रांस, ट्रांसपायरेशन होता है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जो अगर यहाँ पे जैसे हमारा जो ग्राउंड है, यहाँ पे मैंने क्या बताया, जल भी है यानी वाटर भी है, यहाँ पे मिनरल भी है। अब यहाँ पे मान लीजिए यहाँ हमारे ग्राउंड में क्या है, मिनरल्स भी पड़े हैं। तो अब जो है हमारे रूट को मिनरल्स की भी जरूरत है, तो ये मिनरल्स क्या होंगे, ये हमारे रूट के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिए जाएँगे। लेकिन जब यहाँ पे रू-, यहाँ पे रूट के द्वारा मिनरल का एब्जॉर्प्शन होता है, तब यहाँ पे क्या होता है, इसको हम क्या नाम दे देते हैं, एक्टिव ट्रांसपोर्ट। एक्टिव ट्रांसपोर्ट, और जहाँ भी बात आ जाए एक्टिव ट्रांसपोर्ट की, तो याद रखना वहाँ पे क्या होता है, रिक्वायरमेंट ऑफ एनर्जी यानी एटीपी की जरूरत होती है। वहाँ पे क्या होती है, वहाँ पे एटीपी की जरूरत होती है, जहाँ पर भी बात आ जाती है एक्टिव ट्रांसपोर्ट की। तो आप ये याद रखना, हमारा जो रूट होता है अगर वो सॉइल से वाटर लेता है तो वो, वो प्रोसेस ऑस्मोसिस के थ्रू होती है, लेकिन अगर वो मिनरल लेता है तो वहाँ पे एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है, यानी वहाँ पे रिक्वायरमेंट ऑफ एनर्जी होती है, एटीपी की जरूरत होती है। तो अब देखिए जब यहाँ से जो है जल इस तरह से ऊपर जाएगा तो यहाँ पे स्टोमेटा वगैरह होंगी और सब, तो यहाँ से ट्रांसपायरेशन होगा और यहाँ से एच टू ओ जो है वो जो भी एक्सेसिव वाटर होगा वो बाहर वाटर लॉस हो जाएगा इसका, यानी वो ट्रांसपोर्ट हो जाएगा।
तो अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से इस प्रोसेस को एक बार पढ़िए पूरा। Water in ground goes to root, यानी जो हमारा वाटर होता है जो कि हमारा ग्राउंड में होता है वो रूट में जाता है। Absorb by root hair cell, जो हमारे रूट होते हैं उसमें क्या होते हैं, रूट हेयर्स पाए जाते हैं। वो वाटर, वो जो है वो वाटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। Goes to inner root cell, और जो हमारा मतलब रूट के अंदर में जो होता है उसका इनर पार्ट उसमें चले जाते हैं। उसके बाद पुल्ड बाय जाइलम, फिर वो जाइलम के द्वारा पुल किए जाते हैं, खींच लिए जाते हैं। और फिर यहाँ पे क्या होता है, अपवर्ड मूवमेंट, क्या होता है, अपवर्ड मूवमेंट होता है to the cells in leaf, वो हमारे लीव्स में इस तरह से पहुँच जाते हैं अपवर्ड मूवमेंट होते होते इस तरह से। फिर यहाँ पे क्या होता है, जब वो हमारे लीव्स तक पहुँच जाते हैं, diffuse through stomata in leaves, फिर वो हमारे स्टोमेटा में लीव के थ्रू, वो हमारे स्टोमेटा के थ्रू लीव्स में क्या हो जाते हैं, डिफ्यूज हो जाते हैं। और यहाँ से जो भी एक्सेसिव वाटर होता है वो क्या हो जाता है, वाटर लॉस हो जाता है, ट्रांसपिरेट हो जाता है। तो फ्रेंड्स इसको आप याद रखना। तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे, यहाँ पे जैसे हमने अभी आपको क्या बताया, यहाँ पे जो मूवमेंट होता है वाटर का वो अपवर्ड साइड में होता है। और यहाँ पे मैंने एक टर्म यूज किया, अगेंस्ट द ग्रेविटी। अगर मान लीजिए ग्रेविटी नीचे की तरफ लग रही है, मतलब कोई चीज यहाँ पे है वो ग्रेविटी उसको नीचे की तरफ खींच रही है, और अगर आप इसको ऊपर उठाएँगे तो यहाँ ग्रेविटी तो उसको खींचती है ना, लेकिन यानी इसको ऊपर उठाने के लिए आप कुछ ना कुछ फोर्स लगाएँगे, कुछ ना कुछ यहाँ पे बल लगाएँगे। तो क्या हो गया, जब यहाँ पे हमारा जो वाटर का कंडक्शन हो रहा है अगेंस्ट द ग्रेविटी, तो यहाँ पे कोई ना कोई प्रेशर लगेगा, कोई ना कोई फोर्स लगेगा, वही यहाँ पे हमको डिस्कस करना है। तो याद रखना जब भी हमारा यहाँ पे एसेंट ऑफ सैप होता है, यानी हमारे जल का कंडक्शन होता है थ्रू जाइलम, तो यहाँ पे क्या होता है, forces that contribute to ascent of sap, जो कि हमारे एसेंट ऑफ सैप में जो फोर्सेस कंट्रीब्यूट करती हैं उनको हम क्या क्या नाम दे देते हैं। एक होता है हमारा रूट प्रेशर, एक होता है ट्रांसपायरेशन और सक्शन पुल। तो यहाँ पे दो प्रेशर काम करती हैं, ये आप याद रखना। चलिए मैं इसका मैकेनिज्म आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ये हमारा एसेंट ऑफ सैप, जैसे मान लीजिए यहाँ पे क्या है, ये हमारा रूट, अब यहाँ से जो है यहाँ वाटर जो है इंटर किया। अब वाटर जब यहाँ पे इंटर करेगा तो यहाँ पे वाटर की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, हाई हो जाएगी। जब यहाँ पे वाटर की कंसंट्रेशन हाई हो जाएगी तो यहाँ पे एक प्रेशर लगेगा, जो जिसको हम क्या बोल देते हैं, रूट प्रेशर, जो कि वाटर को पुश करता है स्टेम की तरफ। तो इस तरह से जो है हमारा वाटर इस तरह से वो उसको पुश करता है। अब यहाँ से वो उसको पुश करे, करेगा। मान लो अब यहाँ पे हमारा वाटर है, तो आप याद करिए जब भी आप नारियल पानी पीते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, उसमें एक इस तरह से जो है पाइप सी लगी रहती है। तो ऐसा तो है नहीं जब आप यहाँ पे मुँह लगाते हैं तो वो, वो जो है पानी ऑटोमेटिक आपके अंदर चला जाता है। आप क्या करते हैं, यहाँ पे आप उसको सक करते हैं, उसको खींचते हैं अपनी तरफ, उसको पुल करते हैं, तब पानी जो है वो आपके माउथ के अंदर जाता है। उसी तरह से यहाँ पे जब ये वाटर यहाँ पे आता है इस तरह से, तो इसको खींचने का काम कौन करता है? ट्रांसपिरेशन पुल जिसको हम बोलते हैं। क्या? ट्रांसपिरेशन पुल, यानी जो ट्रांसपिरेशन पुल होता है यही उस वाटर को ऊपर की तरफ खींचने का काम करता है। तो आप याद रखना, जब भी हमारा यहाँ पे एसेंट ऑफ सैप होता है, यानी हमारे वाटर का ट्रांसपोर्ट होता है against the gravity through xylem, तो उसको हम क्या बोल देते हैं? एसेंट ऑफ सैप। और यहाँ पे दो फोर्स काम करती है, एक हमारा रूट प्रेशर एंड ट्रांसपिरेशन और सक्शन पुल, उसको हम ट्रांसपिरेशन या फिर सक्शन पुल भी बोल देते हैं। तो यहाँ पे अब हमको क्या पढ़ना है? Transport of food and other substance. अब हमने ये भी पढ़ा जो ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड होता है वो किसके थ्रू होता है? हमारा ये जो होता है फ्लोएम के थ्रू। तो फ्रेंड्स जो हमारा फ्लोएम होता है उसके भी कितने कंपोनेंट होते हैं? फोर कंपोनेंट, जो कि मैंने आपको प्लांट टिश्यू में बता चुकी हूँ। तो यहाँ पे अब देखिए जो हमारा यहाँ पे फोर कंपोनेंट होते हैं कौन कौन से होते हैं? एक होता है हमारा सीव ट्यूब, दूसरा होता है कंपेनियन सेल, तीसरा होता है यहाँ पे हमारा फ्लोएम पेरेन्काइमा एंड फोर्थ है फ्लोएम फाइबर। तो अब यहाँ पे देखिए जो हमारा सीव ट्यूब होता है और जो यहाँ पे कंपेनियन सेल होते हैं ये किसमें हेल्प करते हैं? ट्रांसलोकेशन में यही दोनों मुख्यतः मेनली जो है हेल्प करते हैं। अब ये फ्रेंड्स ट्रांसलोकेशन क्या होता है? Movement of food in phloem in both the direction is known as translocation. यानी जब हमारे फूड का मूवमेंट दोनों डायरेक्शन में होता है तो उसको हम क्या बोल देते हैं? ट्रांसलोकेशन। और यहाँ पे हमको एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, यानी यहाँ पे यूटिलाइज एनर्जी, यहाँ पे एनर्जी यूज होती है, यानी यहाँ पे एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एटीपी जो है यूज होता है। तो इसको आप याद रखना, ट्रांसलोकेशन में एटीपी का यूज होता है। तो कहाँ पे एटीपी लग रही, कहाँ नहीं लग रही, कहाँ पे कौन सा मूवमेंट हो रहा, किस डायरेक्शन में हो रहा, ये सब आपको यहाँ पे याद रखना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप नेक्स्ट देखते हैं। तो ये तो ट्रांसपिरेशन या सक्शन पुल हो गया। तो अब देखिए कुछ इस तरह से है हमारा फिगर और इसको हमको यहाँ पे डिस्कस करना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अभी मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड। तो देखिए, तो अभी मैंने आपको ये भी बताया जो सीव ट्यूब होता है और जो हमारे कंपेनियन सेल होते हैं, यही दोनों मेनली यहाँ पे हेल्प करते हैं। तो मान लीजिए ये हुआ हमारा लिप्स और यहाँ पे बन गया हमारा सुक्रोज यानी कार्बोहाइड्रेट जो भी इसको बोले। तो, तो देखिए फ्रेंड, जहाँ पे भोजन बनता है, जहाँ पे ये सुक्रोज कार्बोहाइड्रेट फॉर्म होगा, उसको हम क्या बोल देते हैं? सोर्स। क्या बोलते हैं? सोर्स। और ये अभी जहाँ पे जाएगा उसको क्या बोलेंगे? सिंक। तो इसीलिए इसको सोर्स सिंक हाइपोथेसिस भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हमको ये सब डिस्कस नहीं करना, बस आप थोड़ा सा देख लीजिए कि किस तरह से यहाँ पे इसका ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो ये हो गया हमारा सोर्स, यहाँ पे क्या बना? सुक्रोज यानी कार्बोहाइड्रेट या फिर हमारा फूड बना। अब यहाँ पे क्या है, तो ये हमारे क्या है, सीव ट्यूब एलिमेंट है। तो मैंने आपको टिश्यू वाले चैप्टर में भी बताया था, ये जो कंपेनियन सेल होते हैं ये ट्रांसपोर्ट में हेल्प करते हैं। तो यहाँ से जो है फूड आएगा हमारे कंपेनियन सेल में। कंपेनियन मीन्स होता क्या फ्रेंड, साथ रहने वाला या साथ सपोर्ट करने वाला साथी जिसको बोलते थे, कंपेनियन मीन्स साथी। तो ये जो है ये सीव ट्यूब जो है ये दोनों साथी होते हैं, ये जो है इसका साथी होता है इस तरह से मान लीजिए। तो यहाँ पे जब फूड आएगा तो क्या होगा, ये जो है भेज देगा कहाँ पे, सीव ट्यूब में। अब जैसे सीव ट्यूब को तो लेके जाना है, लेकिन ये जो है डायरेक्टली यहाँ सीव ट्यूब से अटैच नहीं है, तो सीव ट्यूब तक भोजन को लाने में कौन हेल्प करता है, कंपेनियन सेल। तो जब यहाँ पे फूड आता है तो क्या हो जाता है फ्रेंड्स, यहाँ पे फूड की कंसंट्रेशन बहुत हाई हो जाती है। और मैंने आपको बताया हुआ है कि जो भी हमारा डिफ्यूजन, ऑस्मोसिस ये सब होते हैं वो कैसे होते हैं, जहाँ पे हाई डायरेक्शन होता, जहाँ पे हाई कंसंट्रेशन होता है और जहाँ पे लो होता है, तो ये हमेशा क्या करते हैं, हाई टू लोअर, मतलब high concentration to lower concentration की तरफ मूव करते हैं। तो इस तरह से ये यहाँ पे आ जाएंगे। अब जो हमारा कम, हमारा जो कंपेनियन सेल है वो फिर से यहाँ से फूड को ले लेता है और यहाँ पे हमारे सिंक में, यानी सिंक हमारा क्या हो सकता है, वहाँ हमारा लीव्स था, मान लीजिए हमको फूड को रूट के पास में लाना है तो रूट हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसको आप याद रखना। और इसके साथ साथ ही यहाँ पे वाटर भी ट्रांसपोर्ट होता रहता है। तो ये तो हमारा हो गया। अब हमको यहाँ पे डिस्कस करना है एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी एक्सक्रीशन इन ह्यूमन बींग्स। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दो टर्म दिख रहे होंगे, एक है हमारा ईजेशन, एक है एक्सक्रीशन। यहाँ पे हमारा क्या क्या है, ईजेशन एंड एक्सक्रीशन। तो इसमें क्या डिफरेंस है, मैंने आपको इस टर्म को डाइजेस्टिव सिस्टम में भी डिस्कस किया था। जब भी हमारा removal of undigested and unabsorbed food, यानी जब भी मतलब हमारा जो भी अनएब्जॉर्ब फूड है या फिर अनडाइजेस्टेड फूड है, जब उसका रिमूवल होगा तो हम क्या बोलेंगे, ईजेशन। और जब यहाँ पे removal of metabolic waste in the form of urine और स्वेट, तो हम इसको क्या बोल देते हैं, एक्सक्रीशन। यानी जब भी यहाँ पे स्वेट जो होते हैं और जो यूरिन्स वगैरह होती हैं, यानी जितनी भी हमारी मेटाबॉलिक वेस्ट होती हैं, जब उनका रिमूवल होता है तो यहाँ पे हम क्या नाम दे देते हैं, एक्सक्रीशन। तो यहाँ पे फ्रेंड्स एक्सक्रीशन क्या हो गया, the biological process involve in the removal of harmful metabolic waste from body called excretion. यानी वो बायोलॉजिकल प्रोसेस जो कि हमारे एक्सक्रीटरी ऑर्गन के थ्रू हमारे जितने भी मेटाबॉलिक वेस्ट हैं उन वेस्ट हैं उनको रिमूव करने का काम करता है, उसको हम क्या बोल देते हैं, एक्सक्रीशन। तो यहाँ पे देखिए ये कैसे होता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मान लीजिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है हमारा किडनी है कुछ इस तरह से। तो अब क्या होगा, मान लीजिए ये हमारा क्या है, ब्लड वेसल्स है जो कि यहाँ से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे हमारे ब्लड वेसल्स में यहाँ पे क्या होंगे, यहाँ पे मेटाबॉलिक वेस्ट होंगे हमारे ब्लड के अंदर में। और फिर यहाँ पे जो हमारे यहाँ पे टिश्यूज हैं, यहाँ से इसमें क्या जाएगा, मेटाबॉलिक वेस्ट जाएगा हमारे टिश्यू से इस ब्लड के अंदर। तो हमारा ये जो ब्लड है जब ये ऐसे होते हुए जाएगा हमारे किडनी के पास में, तो यहाँ से क्या होगा, ये जो ब्लड होता है वो यहाँ से फिल्टर होके ये इस वाले वेसल्स में आ जाएगा। यानी हमारा जो किडनी होता है ये क्या हुआ, हमारा किडनी एक ऐसा ऑर्गन होता है जो कि ब्लड को फिल्टर करने का काम करता है, यानी जो कि फिल्ट्रेशन का काम करता है। किडनी हमारी एक ऐसी ऑर्गन है, तो इसको आप याद रखना, फिल्ट्रेशन का काम, काम कौन करता है, हमारी किडनी करती है। तो फ्रेंड्स इसको अभी हम बाद में डिस्कस करते हैं, एक मिनट पहले आपको इसका फिगर दिखाते हैं। देखिए ये है हमारी किडनी। अब यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे क्या होता है, ये होती है हमारी लेफ्ट किडनी और ये होती है हमारी, ये होती है हमारी राइट किडनी। अब देखिए फ्रेंड्स हमारा जो राइट किडनी होता है ये थोड़ा सा यहाँ पे दबा हुआ होता है। देखिए इन दोनों के पोजीशन में थोड़ा सा डिफरेंस है, ये जो है थोड़ा सा उठा हुआ है, ये थोड़ा सा दबा हुआ है। ये दबा हुआ क्यों रहता है, क्योंकि इसी के जस्ट ऊपर में क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे हमारा लीवर प्रेजेंट होता है। तो इसको आप याद रख सकते हैं। देखिए अब यहाँ पे ये जो रेड वाला पार्ट है ये हमारी क्या होती है, रीनल आर्टरी, रीनल आर्टरी। अब फ्रेंड्स यहाँ पे जो किडनी होता है, किडनी क्या करता है, इसका काम क्या होता है, ये प्रोड्यूस करता है यूरिन। तो हमारा जो किडनी होता है ये यूरिन को प्रोड्यूस करने का काम करता है, यानी यहाँ पे यूरिन फॉर्मेशन होता है। अब जो यूरिन फॉर्म हुआ रहता है वो कहाँ पे जाता है, वो हमारे यूरिन से होते हुए, जैसे मान लीजिए ये हमारा यूर-, ये हमारा जो है किडनी है, यहाँ से ये होते हुए इस तरह से आएगा। अब ये आता कहाँ पे है, यूरेटर में। अब ये यूरेटर क्या काम करता है, ये जो ये पत्ती सी दिख रही है ये यूरेटर, इसको हम बोलते हैं यूरेटर। क्या करता है, transport urine toward urinary bladder. अब ये हमारा क्या होता है, यूरिनरी ब्लैडर। ये क्या करता है, ट्रांसपोर्ट करता है हमारा जो यूरिन होता है उसको यूरिनरी ब्लैडर के तरफ में, यानी it transport urine toward urinary bladder. तो इसको आप याद रखना, यूरेटर क्या करता है, उस यूरिन को यूरिनरी ब्लैडर की तरफ में वो लेके जाता है। तो अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड जो हमारा यूरिनरी ब्लैडर होता है ये जो है टेम्पोरली क्या करता है, स्टोर करता है हमारे यूरिन को। और जब हमको अर्ज होती है मतलब, तो यहाँ पे क्या होता है, वो जब वो अर्ज होती है हमको तो यूरिन को जब हम पास करते हैं तो जिस पार्ट के थ्रू वो पास होता है उसको हम क्या नाम दे देते हैं यहाँ पे, यूरेथ्रा। क्या नाम देते हैं, यूरेथ्रा। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, यूरेथ्रा क्या है, urethra transport urine outside of body, यानी जो यूरेथ्रा होती है ये हमारे बॉडी के आउटसाइड में यूरिन को ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है। तो इसको आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा डार्सल एओर्टा, डार्सल एओर्टा और ये हमारा रीनल आर्टरी। तो यहाँ पे देखिए जो रीनल आर्टरी होती है ये क्या काम करती है फ्रेंड्स, जो हमारी रीनल आर्टरी होती है ये ब्लड को हमारे किडनी के अंदर में लेके जाने का काम करती है। तो मैंने आपको वो पल्मोनरी वेन और पल्मोनरी आर्टरी बताई थी ना, ठीक उसी तरह से जैसे हम लंग्स के केस में क्या, क्या टर्म यूज करते हैं, पल्मोनरी, हार्ट के केस में क्या टर्म यूज करते हैं, कार्डियक। उसी तरह से हम जब भी किडनी की बात आती है तो क्या टर्म यूज करते हैं यहाँ पे, रीनल। तो यहाँ पे जो है हमारे किडनी में जो भी आर्टरी ब्लड को लेके जाती है उसको हम क्या नाम दे देते हैं, रीनल आर्टरी। तो फ्रेंड्स जब हमारे रीनल आर्टरी के थ्रू किडनी में ब्लड जो जाएगा, फिर यहाँ से ये फिल्टर होकर रीनल जो यहाँ पे वेन्स होती है उसके थ्रू ये बॉडी के आउटसाइड जो है वो फिल्टर हो जाएगा, फिल्टर होके वहाँ से आउटसाइड आप बॉडी चला जाएगा। अब जो हमारा यहाँ पे ब्लड था फ्रेंड्स क्या हो गया, वो किडनी से बाहर आ गया, जो भी हमारा फिल्टर्ड ब्लड था। अब देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, how and why is urine produce, मतलब यूरिन क्यों प्रोड्यूस होता है और कैसे प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पे देखिए यूरिन क्यों प्रोड्यूस होता है, या इसका एक सिंपल सा आंसर है, to remove toxic waste present in our body. यानी जब हमारे बॉडी में जो भी टॉक्सिक प्रेजेंट होते हैं, जैसे हम रेस्पिरेशन करते हैं तो वहाँ पे वेस्ट प्रोडक्ट क्या निकलता है हमारा, सी ओ टू निकलता है। उसके बाद इस तरह से मतलब बहुत सारी ऐसे प्रोसेस होती हैं जहाँ पे बहुत सारे मतलब वेस्ट मटेरियल निकलते हैं, वेस्ट प्रोडक्ट निकलते हैं, तो उसको हमारे बॉडी के आउटसाइड रिमूव करने के लिए हम जो है यूरिन को फॉर्म करते हैं। तो क्या हो गया, यूरिन क्यों फॉर्म होता है, to remove toxic waste present in our body. और यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, how is urine produce, urine कैसे प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पे देखिए friends, filtration of blood in kidney. सबसे पहले यहाँ पे अभी मैंने आपको बताया जो हमारा ब्लड होता है वो जो है हमारे किडनी के अंदर में जाता है, फिर वहाँ पे फिल्ट्रेट होके फिर किडनी से बाहर जाता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, filtration of blood in kidney. यहाँ पे जो है हमारा जो ब्लड है उसका फिल्ट्रेशन होता है कहाँ पे, किडनी में। किडनी के अंदर में कहाँ पे होता है, नेफ्रॉन में। तो फ्रेंड नेफ्रॉन क्या होता है, बेसिक यूनिट ऑफ किडनी। तो अब यहाँ पे देखिए जो हमारा नेफ्रॉन होता है ये 500 million of nephron are present in kidney. यानी जो हमारी किडनी होती है यहाँ पे 500 मिलियंस नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं। और यहाँ पर में दो स्ट्रक्चर्स होते हैं, एक होता है हमारा कप शेप पार्ट, एक होता है ट्यूबुलर पार्ट। तो यहाँ पे देखिए इसका तो एक बार फिगर बहुत ही इस तरह से कॉम्प्लेक्स होता है।
देखिए कुछ इस तरह से होता है हमारा ये जो होता है नेफ्रॉन, लेकिन उसको आप इजी वे में यहाँ पे समझने की कोशिश करिए। तो कुछ इस तरह से हो गया हमारा ये नेफ्रॉन, ये हो गया हमारा नेफ्रॉन। और अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, मैंने और भी बेकार कर दिया। देखिए यहाँ पे क्या होता है, ये होता है हमारा एफरेंट आर्टरी। तो यहाँ पे क्या होता है, ब्लड इसके थ्रू जो है यहाँ पे इंटर करता है। फ्रेंड जब यहाँ पे ब्लड इंटर करता है तो ये आ जाता है यहाँ ग्लोमेरुलस पार्ट में। उसके बाद यहाँ से जो ये फिल्टर्ड होके यहाँ से बाहर आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जब ब्लड यहाँ पे आता है तो ये जो आपको कप शेप स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, बोमेन कप कैप्सूल। और इस बोमेन कैप्सूल के अंदर में यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है इस तरह से, इसको हम क्या बोलते हैं, ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस। तो अब, अब तक मैंने आपको क्या बताया, किडनी में फिल्ट्रेशन कहाँ पे होता है, नेफ्रॉन में। और नेफ्रॉन में कहाँ पे होता है, ग्लोमेरुलस में। तो इसको आप याद रखना। और ये जो हो-, होता है हमारा, ये क्या होता है, ट्यूबुलर पार्ट। यहाँ से जब वो मतलब ब्लड फिल्टर हो, हो जाता है, और जब जो ब्लड फिल्टर होता है वो, वो फिल्टर ब्लड तो यहाँ से बाहर आ जाता है, लेकिन जो हमारा वेस्ट यहाँ पे वेस्ट बनता है, जो फिल्ट्रेट बनता है, वो क्या होता है, यहाँ से इस तरह से जाते जाते यहाँ से आके ये हमारे बॉडी से बाहर इसको एक्सक्रीट कर दिया जाता है। तो अब यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे एक सवाल अब ये आता है कि ये यूरिन फॉर्मेशन होता कैसे है। तो अब यहाँ पे जो ब्लड फिल्ट्रेट हुआ तो यहाँ से जो फिल्टर्ड ब्लड तो बाहर निकल गया, लेकिन अभी वहाँ पे क्या बच गया, वहाँ पे वेस्ट बच गया, लेकिन वो वेस्ट अभी यहाँ पे यूरिन नहीं बोलेंगे उसको हम। तो अब हमको ये देखना है कि यहाँ पे जो ग्लोमेरुलस में जो वेस्ट यहाँ पे जो फिल्ट्रेट हुआ है उसको यूरिन में कैसे चेंज करते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जब फॉर्मेशन ऑफ यूरिन होता है हमारे बॉडी के अंदर में तो क्या होता है, यहाँ पे सबसे पहले जो होता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। क्या होता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन। आप ये तीनों प्रोसेस का नाम याद रखना। सबसे पहले क्या हुआ, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, यानी हमारे ग्लोमेरु, जो हमारा ग्लो, ग्लोमेरुलस है वहां पे क्या होगा, फिल्ट्रेशन होगा। उसके बाद क्या होगा, सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन होगा। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, ट्यूबुलर सिक्रीशन होता है। तो इस तरह से हमारे यूरिन फॉर्मेशन में यहाँ पे तीन प्रोसेस इन्वॉल्व होती हैं। तो चलिए हम समझते हैं किस किस तरह से वो वर्क करती हैं। तो देखिए सबसे पहले आता हमारा ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में क्या होता है? Nitrogenous waste, glucose, water, amino acid, excessive salt from the blood are filtered and initial filtrate enter into Bowman capsule of the nephron. तो सबसे पहले क्या है, हमारा जो ब्लड है जिसमें क्या क्या है, यहाँ पे नाइट्रोजन वेस्ट है, ग्लूकोज है, वाटर है, अमीनो एसिड है, एक्सेसिव सॉल्ट है। तो ये सब हमारे ब्लड में क्या हुए हैं, मिले हुए हैं। तो इन्हीं को हम क्या बोल देते हैं, इनिशियल फिल्ट्रेट। ये कहाँ पे इंटर करते हैं, हमारे बोमेन कैप्सूल के अंदर में। अब हमारा बोमेन कैप्सूल क्या था, तो अभी जो हमने ये देखा, ये स्ट्रक्चर हमारा क्या था, ये, ये था बोमेन कैप्सूल। और यहाँ हमारे बोमेन कैप्सूल में यहाँ पे क्या होते हैं, इस तरह से यहाँ पे ग्लोमेरुलस होता है। तो जो यहाँ पे ग्लोमेरुलस होता है फ्रेंड्स, यहाँ पर, यहाँ पर ही वो मतलब फिल्टर्स होता है हमारा ब्लड। तो इस तरह से वो आएगा इधर से, इस आर्टरी से, तो यहाँ पे फिल्टर होगा, फिर यहाँ से बाहर जो है वो आगे, यहाँ पे वो बाहर एक्सक्रीट मतलब बाहर ट्रांसपोर्ट कर दिया जाएगा, मतलब उसको आगे भेज दिया जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जब ये ट्रांसपोर्ट हुआ तो चलिए देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या, इसका सबसे पहला प्रोसेस क्या हुआ, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। यानी हमारा जो ग्लोमेरुलस था यहाँ पे जो भी ब्लड के साथ में मिक्स हुए हुए nitrogenous waste, glucose, water, amino acid जो भी आए हैं, तो सबसे पहले यहाँ पे उनका फिल्ट्रेशन हुआ। अब देखिए फिल्ट्रेशन के बाद क्या होता है, तो चलिए यहाँ पे मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ जिससे ये आपको इजीली से समझ में आ जाएगा। मान लीजिए आज संडे है, क्या है, आज संडे है। तो अगर आज संडे है तो अब आप यहाँ पे आज सोच रहे हैं कि आज मैं अपने अलमारी की सफाई करूंगा, अपने अलमारी की सफाई करूंगा या करूंगी जो भी। तो आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले अलमारी में जितनी भी चीजें हैं उसको निकाल देंगे बाहर। क्या करेंगे, आप उस अलमारी में रखी हुई सारी चीजों को बाहर निकाल देंगे, निकाल देंगे ना। उसके बाद आप क्या करेंगे, तो ये समझिए ये हमारा पहला प्रोसेस हुआ। हमने अलमारी में जो भी चीजें रखी थी उसको हम क्या कर दिए, अलमारी से बाहर निकाल दिए। अब हम दूसरा क्या करेंगे, तो अब हम दूसरा क्या करेंगे, तो चलिए उसी हिसाब से आपको बताती हूँ। अब हमारा आता है सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन। अब फ्रेंड्स ये सिलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन क्या होता है, useful substance like glucose, amino acid, salt and a major amount of water from the filtrate are reabsorbed back by capillary surroundings. यानी रीएब्जॉर्ब्ड दोबारा से एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं बैक, यानी दोबारा से वापस कैपिलरीज के द्वारा। तो यहाँ पे मैंने क्या बताया, सबसे पहला प्रोसेस हमने क्या किया, हम अलमारी को साफ कर रहे थे तो सबसे पहले हम अपने अलमारी की सारी चीजें निकाल के बाहर रख दिए। अब आता हमारा दूसरा प्रोसेस। दूसरे में हम क्या करेंगे, अब हम जो भी चीजें बाहर निकाल के रखे हैं तो उसमें हम ये देखेंगे कहीं ऐसा तो नहीं कि इसमें से कुछ चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी होंगी तो हम उसमें से छांट छांट के उसको सेलेक्ट कर करके दोबारा से अलमारी में रख देंगे। क्या करेंगे? दोबारा से अलमारी में रख देंगे। तो हमारा पहला प्रोसेस क्या हुआ? अलमारी से सारी चीज़ों को बाहर निकाल दो। अब ये तो है नहीं कि दोबारा से ही सारी चीज़ें अलमारी में भर दोगे, उसमें से कुछ ना कुछ तो वेस्ट होगा ही होगा, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि उसमें सब कुछ वेस्ट होगा। तो आप क्या करेंगे, उसमें से जो भी चीज़ें काम की होंगी आपकी, उसको आप दोबारा से अलमारी में रख देंगे। तो ये हुआ हमारा दूसरा प्रोसेस। सबसे पहले हमारा जो ब्लड आया था वहाँ से फिल्टर कर दिया गया सब कुछ, लेकिन अब यहाँ पे जो सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन होता है तो यहाँ से हमारी कैपिलरीज देखती है कि अरे ये तो ग्लूकोज मेरे काम का था, इसको क्यों हम जो है बाहर निकाल रहे हैं, ग्लूकोज तो मेरे काम का है, चलो चलो इसको वापस लो, इसको सेलेक्ट कर लो, इसको वापस लो, इसको हम नहीं जाने देंगे बॉडी से बाहर। फिर यहाँ पे वो देखता है वाटर, बोलता अरे वाटर तो हमारे लिए जरूरी है, वाटर को क्यों बाहर जाने दे, तो, तो ये क्या कर लेता है, वाटर को ग्लूकोज को एब्जॉर्ब कर लेता है। मैं यहाँ पे एग्जांपल दे रही हूँ, तो ये कुछ भी यहाँ से इसको हमारे बॉडी को जो भी जरूरत लगेगा कि ये मतलब हमारे बॉडी में कम है, चलो इसको एब्जॉर्ब नहीं होने देंगे, तो इस प्रोसेस को हम क्या बोल देते हैं, सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन। तो अब देखिए हमने अलमारी को पूरी तरह से खाली कर दिया, फिर कुछ चीजें सेलेक्ट करके अलमारी के अंदर रख दी। अब हम चलते हैं अपने थर्ड प्रोसेस पे। तो थर्ड, अभी मैं इसको ये नोट वाला पॉइंट समझाती हूँ, लेकिन उसके पहले देखिए ट्यूबुलर सिक्रीशन। अब यहाँ पे क्या होता है फ्रेंड्स, ट्यूबुलर सिक्रीशन में क्या होता है, urea, extra water and salt are secreted into the tubule which, uh, which open up into the collecting duct and then into the ureter. तो यहाँ पे ये बोल रहा जितनी भी चीजें हमारी यूरिया हैं, एक्स्ट्रा वाटर हैं, साल्ट हैं, वो सिक्रीट कर जा, कर दी जाती हैं ट्यूब्यूल में। कौन सा ट्यूब्यूल था वो हमारा कलेक्टिंग डक्ट। अभी मैं आपको दिखाऊँगी कलेक्टिंग डक्ट। तो यहाँ तो हम मतलब मैंने आपको बताया हम प्रोसेस को समझने के लिए इसको तोड़ तोड़ के पढ़ते हैं, अदरवाइज सारी प्रोसेस वो एक ही जगह पे होती हैं। तो अभी जो मैंने आपको इस तरह से बताया, जो यहाँ पे ये स्ट्रक्चर था हमारा, तो यहाँ पे क्या था, ये था हमारा कलेक्टिंग डक्ट, ये यहाँ पे ये था हमारा कलेक्टिंग डक्ट। तो क्या हुआ, यहाँ पे हमारा ये जो फिल्ट्रेट है यहाँ पे आके कलेक्ट हो जाएगा, और इसी के नीचे क्या, क्या होती है, यूरिनरी ब्लैडर, तो यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। उसके बाद जब हमको अर्ज होगी तो ये हम अपने बॉडी के थ्रू इसको एक्सक्रीट कर देंगे। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ट्यूबुलर सिक्रीशन है फ्रेंड्स, यहाँ से अब जैसे जब आपने अलमारी में चीजें रखी सेलेक्ट करके, तो आपको क्या लग रहा है कि मतलब यहाँ पे नहीं, ये मैंने जो है यहाँ पे जैसे मान लीजिए आप, आपकी अलमारी में दस चीजें थी, आपने दस के दस खाली कर दिए, और जब आप दोबारा से अलमारी में रखें तो दस में से केवल छह चीजें रखे हैं। अब उस छह चीजों में से आपको ये लग रहा अरे ये तो मेरे काम का नहीं है, यानी उस छह चीजों में से आप फिर से एक चीज निकाल दिए वापस, यानी वो आपको लग रहा कि ये मेरे काम का नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे आप इसको क्या बोल देंगे, ट्यूब्यूलर सिक्रीशन। तो हमारा क्या हुआ, सबसे पहले अलमारी, अलमारी को पूरी तरह साफ किए यानी ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन किए, दोबारा क्या किए, सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन किए, फिर थर्ड क्या किया हम, ट्यूब्यूलर सिक्रीशन किए, यानी जो हमको नहीं जरूरत था उसको दोबारा से सिक्रीट कर दिए, दोबारा से जो है उस ट्यूब्यूल में डाल दिए। तो आया, आ गया समझ आपको? आई होप फ्रेंड्स कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो देखिए अब यहाँ पे ये जो नोट पॉइंट लिखा गया है, the amount of water reabsorbed. अब ये सेकेंड प्रोसेस हमने क्या पढ़ा, रीएब्जॉर्ब का। देखिए यहाँ पे क्या पढ़ा हमने, यहाँ पे रीएब्जॉर्ब होता है, ज-, यानी जब हम जो पूरा सामान खाली किए हैं उसको जब छांट छांट के अपने अलमारी में रख रहे हैं, यानी उसको रीएब्जॉर्ब कर रहे हैं, दोबारा से उसमें रख रहे हैं, तो क्या हो रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए जब हम रीएब्जॉर्ब करते हैं तो ये किस पे डिपेंड करता है, ये हमको पढ़ना है। अमाउंट ऑफ वाटर रीएब्जॉर्ब यानी अमाउंट ऑफ वाटर, पानी की मात्रा जो कि जिसको दोबारा एब्जॉर्ब किया जाता है, depend on how much excess water and dissolve salt are in body, यानी हमारी बॉडी में कितनी मात्रा है पानी की, उस बात पे ये वाटर रिएब्जॉर्प्शन डिपेंड करता है। अगर मान लीजिए अगर मेरे बॉडी में एकदम मस्त मात्रा है पानी की, मतलब इनफ है, जितना है उतना बहुत है, तो क्या मेरी बॉडी ऐसा बोलेगी कि लाओ वाटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं? नहीं करेगी। उसके पास जब कमी ही नहीं है वाटर की तो उसको क्या जरूरत है वाटर को एब्जॉर्ब करने की, कोई भी जरूरत नहीं है। तो वही बोल रहा है amount of water reabsorb depend on how much excess water and dissolve salt are present in body. और यहाँ पे क्या है, and on how much of dissolve waste there is to be secreted. और यहाँ पे कितने, यहाँ पे वेस्ट हैं जो कि डिजॉल्व वेस्ट में जिसको सिक्रीट करना है। तो यहाँ पे आप क्या देखेंगे, आप देखिए यहाँ पे सिंपल याद रखना फ्रेंड्स, हमारी ये क्या है, यह हमारी बॉडी। अब हमारे बॉडी में क्या है, मैं साथ में लिख रही हूँ, एच टू ओ है। अब हमारे बॉडी में एच टू ओ क्या हो गया, कम हो गया, पानी की मात्रा कम हो गई। तो मैंने आपको केमिस्ट्री में बताया हुआ है, जब कोई, जैसे मान लीजिए सॉल्यूशन है कोई, तो उसको हम कंसंट्रेट कब बोलते हैं, जब उसमें पानी की मात्रा कम होती है। जब पानी और मिला देते हैं वो डाइल्यूट हो जाता है। तो इसी तरह से जब हमारे बॉडी में यहाँ पे एच टू ओ की यानी पानी की मात्रा कम होती है तो हमारा यूरिन कैसा होता है, यूरिन यहाँ पे कंसंट्रेट होता है। कैसा होता है, कंसंट्रेट होता है। तो जब यूरिन कंसंट्रेट होता है तो यहाँ पे क्या होता है, मोर रीएब्जॉर्प्शन, ज्यादा से ज्यादा रीएब्जॉर्प्शन होता है वाटर का। क्यों? तो क्योंकि यहाँ पे यूरिन कंसंट्रेट है, कंसंट्रेट है यानी यहाँ पे पानी की कमी है। तो जब यहाँ पे पानी की कमी है, यूरिन कंसंट्रेट है, तो यहाँ पे रीएब्जॉर्प्शन की जरूरत क्या पड़ेगी, ज्यादा पड़ेगी। अब अगर मान लीजिए हमारा बॉडी है, क्या है, हमारा बॉडी है, हमारे बॉडी में अब क्या है, वाटर की मात्रा क्या है, बहुत ज्यादा है। अब जब वाटर की मात्रा ज्यादा है यानी हमारा यूरिन कैसा है, हमारा यूरिन है डाइल्यूट कैसा है फ्रेंड्स, यहाँ पे डाइल्यूट है। तो जब हमारा यूरिन डाइल्यूट है यानी यहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा मात्रा है, तो क्या यहाँ पे अगर आपके पास कोई चीज़ बहुत अच्छी खासी मात्रा में है तो आप उसको लेना चाहेंगे? बिल्कुल नहीं लेना चाहेंगे। तो इसी तरह से यहाँ पे लेस रीएब्जॉर्प्शन, यहाँ पे रीएब्जॉर्प्शन क्यों करेगा जब उसको ज़रूरत ही नहीं है, तो क्यों ज़रूरत है उसको, क्या ज़रूरत है री-, रीएब्जॉर्प्शन की? कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो इस नोट पॉइंट में यही लिखा गया है कि यहाँ पे जो excess water and dissolve salt होता है हमारी बॉडी में, वो किस पे डिपेंड करता है, उसका रीएब्जॉर्प्शन अमाउंट ऑफ वाटर पे। तो इसको आप याद रखना, बाकी जब हम क्वेश्चन करेंगे तो मैक्सिमम चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाएंगी। अब देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद हमारा लास्ट प्रोसेस आता है मिक्चुरेशन। तो ये है हमारा मिक्चुरेशन, इसको आप देख सकते हैं। अब देखिए ये मिक्चुरेशन होता क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको ओरली ऐसे ही बता देती हूँ। तो यहाँ पे हमारा मिक्चुरेशन क्या हो जाएगा, मिक्चुरेशन, मिक्चुरेशन, मिक्चुरेशन हम किसे बोलते हैं? The process of removal of urine, यानी रि-, यूरिन को रिमूव कर देना, you-, urine को रिमूव करने की process out of the body through urethra, यानी हमारे यूरेथ्रा के थ्रू उस यूरिन को रिमूव करने की प्रोसेस को हम क्या बोल देते हैं, मिक्चुरेशन। तो हम यहाँ पे क्या बोल देंगे, the process of removal of urine out of the body through urethra is called micturition. तो अब देखिए यहाँ पे जो मैंने आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में बताया था, जैसे ये देखिए ये है हमारी किडनी। तो जब यहाँ पे यूरिन फॉर्म हुआ, यूरिन कहाँ पे फॉर्म होगा, हमारी किडनी के अंदर। उसके बाद ये यूरेटर में आएगा, यूरेट, यूरेटर से होते हुए हमारे यूरेथ्रा में आएगा और यूरेथ्रा से होते हुए यहाँ से ये एक्सक्रीट कर दिया जाएगा। तो इसको आप याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये है यहाँ पे हमारा आर्टिफिशियल किडनी। तो अभी इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले चलिए देखिए यहाँ पे एक्सक्रीशन इन प्लांट देख लेते हैं, थोड़ा सा छोटा सा है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे प्लांट्स में भी बहुत सारे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होते हैं। जैसे जब प्लांट्स रिस्पिरेशन करते हैं तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। जब यहाँ पे फोटोसिंथेसिस होती है तो ऑक्सीजन बनते हैं। ट्रांसपिरेशन के थ्रू यहाँ पे वाटर्स निकलते हैं। गम्स, कुछ टेनिस, लेटेक्स, रबर्स, ये सब क्या होते हैं, ये प्लांट्स के एक्सक्रीटरी सबस्टांस यहाँ पे होते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो होता है ये इस तरह से एक मिल्की सबस्टांस होता है। ये आप देखे भी होंगे, कुछ मतलब ट्री जैसे होते हैं जहाँ पे ये इस तरह से जो है एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट निकलते हैं यहाँ से। और देखिए इस तरह से कुछ ये चिपचिपा सा एक पदार्थ होता है, ये भी आप देखे होंगे अक्सर मैंगो ट्री के ऊपर इस तरह से मैंने तो देखा है। तो ये क्या करते हैं, जब आप इनको ऐसे टच करेंगे, ये मतलब जैसे गम्स नहीं होते हैं उस तरह से ये चिपचिपे से होते हैं, ऐसे मतलब चिपकते हैं। तो ये क्या होते हैं, गम्स होते हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से तो ये भी क्या होते हैं फ्रेंड्स, ये भी आप देखे होंगे बहुत सारे फ्रूट्स ऐसे होते हैं जिन, जिन पे ऐसे आपको दिखेगा। तो ये सब क्या होते हैं, ये सब एक्सक्रीटेड प्रोडक्ट होते हैं। ये भी देखिए, ये लेटेक्स, ये भी क्या होते हैं, ये सारे हमारे प्लांट जो है एक्सक्रीट करते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे plant use different strategy for excretion of different products. यहाँ पे ये मतलब जो भी अलग-अलग यहाँ पे प्रोडक्ट बने हुए हैं, जो भी एक्सक्रीट हुए हैं, तो हमारा प्लांट क्या करता है, उनको डिफरेंट डिफरेंट जगह पे क्या-क्या स्ट्रेटजी अपनाता है उसको मतलब करने के लिए। तो देखिए oxygen and carbon dioxide is diffuse through stomata. जो यहाँ पे ऑक्सीजन बना और जो कार्बन डाइऑक्साइड बना है वो स्टोमेटा के थ्रू क्या हो जाते हैं, डिफ्यूज कर दिए जाते हैं। एक्सेस वाटर, जो भी हमारे प्लांट में एक्सेस वाटर होता है, पानी की मतलब अनावश्यक मात्रा होती है, उसको क्या कर दिया जाता है, उसको ट्रांसपिरेट कर दिया जाता है। Plant can even lose some of their old part like old leaf and bark of tree. और फ्रेंड्स आप कभी-कभी देखे होंगे जो हमारे प्लांट्स होते हैं उनकी पत्तियां तो ऑटोमेटिक वो झड़ जाती हैं, लेकिन जो उनके बार्क होते हैं, बार्क छाल जो होती हैं, वो भी ऑटोमेटिक वो छूट के निकलने लगते हैं। तो वो क्या है, वो भी एक तरीका है प्लांट का वो मतलब एक्सक्रीट करने का। यहाँ पे many plant waste product are store in cellular vacuole, यानी यहाँ पे बहुत सारे ऐसे भी प्रोडक्ट हैं, वेस्ट प्रोडक्ट हैं जो कि स्टोर कर लिए जाते हैं सेलुलर वैक्यूल्स में। Other waste product like latex, resin, gums are store in old xylem cells. मैंने आपको ये टिश्यू वाले चैप्टर में भी बताया था, कुछ जाइलम सेल्स ऐसे भी होते हैं जो कि स्टोरिंग का काम करते हैं। तो कौन सा बताया था मैंने, जाइलम पैरेन्काइमा, जो कि स्टोरेज का काम यहाँ पे करता है। Plant also secrete some waste substance into the soil around them, यानी यहाँ पे प्लांट के रूट के थ्रू भी कुछ सबस्टांस होते हैं जो एक्सक्रीट किए जाते हैं। तो अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमारे एनसीईआरटी में कुछ टर्म दिए गए हैं, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि जो यहाँ पे ये दिया रहता ना, यह भी जानिए इस तरह से, तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाता हमारे लिए, हम इसको छोड़ नहीं सकते हैं क्योंकि अक्सर हम इसको छोड़ने का काम करते हैं और क्वेश्चन यहीं से पुटअप भी कर लिए जाते हैं। तो यहाँ पे हम एनसीईआरटी की ये कटिंग वाली जहाँ ये लिखा रहे इसको कभी मत छोड़ना, मोर टू नो। तो देखिए यहाँ पे क्या है, ब्लड प्रेशर के बारे में बताया है, वैसे हमने देखा है लेकिन फिर भी एक बार पढ़ लीजिए। Force that blood exert against the wall of vessels called blood pressure. This pressure is much greater in arteries than in veins. यानी जो हमारी आर्टरी होती है वहां पे क्या होता है, प्रेशर ज्यादा होता है, जबकि वेंस में प्रेशर कम होता है। The pressure of blood inside the artery during ventricular systole यानी कंट्रैक्शन, उसको हम क्या बोल देते हैं, systolic pressure. And the pressure in artery during ventricular diastole यानी रिलैक्सेशन के दौरान, इसको हम क्या बोल देते हैं, diastolic pressure. The normal systolic pressure is about 120 mm of Hg and diastolic pressure is 80 mm of Hg. आप क्या बताएंगे, देखिए यहाँ से एक एक लाइन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो मैंने तो आपको सब कुछ समझाया हुआ, पर ध्यान से देखिए, जब यहाँ पे pressure of blood inside the artery during ventricular systole contraction, और तो इसको हम क्या बोल देते हैं, सिस्टोलिक प्रेशर। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, आप क्या याद करेंगे, सिस्टोलिक प्रेशर कब होगा, जब यहाँ पे सी, मैंने आपको क्या बताया था, यहाँ से यस, यहाँ से सी, आप याद करना एस सी, एस सी यानी सिस्टोलिक प्रेशर कब होगा, जब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होगा, और यहाँ पे रिलैक्सेशन जब होगा तो यहाँ पे क्या होता है, डायास्टोलिक प्रेशर। तो इसको फ्रेंड्स याद रखना आप, pressure of blood inside the artery during ventricular systole, जिसको हम क्या बोल देते हैं, कॉन्ट्रैक्शन, और उसको हम क्या नाम दे देते हैं, systolic pressure, and the pressure in artery during ventricular diastole. एक बार क्या है हमारा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल है, एक बार हमारा क्या है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल है, यानी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन है, और एक बार हमारा क्या है, वेंट्रिकुलर डायास्टोल है, यानी रिलैक्सेशन है। तो जब यहाँ पे वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा यानी कंट्रैक्शन होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, सिस्टोलिक प्रेशर होगा। और जब यहाँ पे वेंट्रिकुलर डायास्टोल होगा यानी रिलैक्सेशन होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, डायस्टोलिक प्रेशर होगा। अब यहाँ पे देखिए नॉर्मल सिस्टोलिक प्रेशर क्या होता है, 120 M M H G, and diastolic pressure क्या होता है, 80 एम एम एच जी। तो ये भी आप याद रखना, सिस्टोलिक प्रेशर कितना है, 120 एम एम, और जो डायस्टोलिक प्रेशर है कितना है, 80 एम एम ऑफ एच जी। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे blood pressure is measured in an instrument called sphygmomanometer. High blood pressure is also called hypertension, यानी जब हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है उसको हम हाइपरटेंशन का नाम दे देते हैं। Is caused by the constriction of arterioles which result in increase resistance to blood flow. क्या बोल रहा है यहाँ पे, which result in increase resistance to blood flow, यानी ब्लड फ्लो रुक जाता, रेजिस्ट करता उसको। It can lead the rupture of the artery and internal bleeding. ये क्या करता है, अगर बहुत ज़्यादा कोई टेंशन लेता है, हाइपरटेंशन, उसकी बीपी बढ़ेगी तो यहाँ पे क्या होता है, आर्टरी जो है वो फट सकती है, रप्चर हो सकती है, यहाँ पे ये बोला जा रहा है। इसीलिए कभी भी टेंशन नहीं लेना चाहिए ज़्यादा, टेंशन लेने से कुछ नहीं होता, हमारे हार्ट वार्ट खराब होंगे और क्या। तो टेंशन मत लेना, आराम से पढ़ाई करो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे एक है हमारा ये कृत्रिम वृक्क, चलो यहाँ पे देखते हैं हीमोडायलिसिस यानी आर्टिफिशियल किडनी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये आर्टिफिशियल किडनी क्या होती है, तो जैसे देखिए किडनीज आर वाइटल आर्गन, जो हमारी किडनी होती है ये एक वाइटल आर्गन होती है for survival. Several factor like infection, injury और restricted blood flow to kidney reduce the activity of kidney, यानी जब भी मतलब कोई सी इंजरी हो जाए या इन्फेक्शन हो जाए तो यहाँ पे क्या हो सकता है फ्रेंड्स, हमारी जो किडनी है उसकी एक्टिविटीज रिड्यूस हो सकती है, कम हो सकती है, यानी वो अच्छे से फंक्शन नहीं कर पाएगी। This leads the accumulation of poisonous waste. और इस तरह से अगर हमारी किडनी खराब हो गई तो हमारे किडनी का क्या काम है? हमारी किडनी का काम है जो भी वेस्ट मटेरियल है उसको एक्सक्रीट करना। लेकिन जब हमारी किडनी ही खराब हो जाएगी तो क्या होगा, यहाँ पे एकुमुलेशन होने, होने लगेगा, जमाव होने लगेगा, भंडारण होने लगेगा। किसका? पॉइजनस वेस्ट का। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन ऐसे भी बनाया जा सकता है कि अगर हमारा जो है किडनी खराब हो गई तो यहाँ पे कौन सा कथन सही होगा, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू होगा, इस तरह से पूछा जा सकता है। तो चलो इसको एक एक लाइन ध्यान से पढ़ो। तो अगर हमारी किडनी किसी भी तरह से इन्फेक्टेड हो गई या इंजरी हो गया उसमें या कुछ भी हो गया, तो यहाँ पे क्या होने लगेगा, एकुमुलेशन ऑफ पॉइजनस वेस्ट, जितने भी पॉइजनस वेस्ट हैं वो हमारे बॉडी में एकुमुलेट होने लगेंगे। जब हमारी किडनी काम ही नहीं कर रही है तो उसको एक्सक्रीट करने का काम कौन करेगा? Which can even lead to death, जिससे जब हमारी किडनी काम नहीं करेगी, यहाँ पे पॉइजनस वेस्ट एकुमुलेट हो जाएगा तो ये डेथ कॉज कर सकता है, यानी आदमी की मृत्यु भी हो सकती है। In case of kidney failure, जिसको हम और इसी को हम किडनी फेल्योर नाम देते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे in case of kidney failure an artificial kidney can be used. जब इस तरह का कोई केस आता है तो यहाँ पे क्या होता है, आर्टिफिशियल किडनी यूज की जाती है। अब ये आर्टिफिशियल किडनी क्या है, यहाँ पे यही हमको पढ़ना है। तो यहाँ पे देखिए, an artificial kidney is a device to remove artificial kidney, sorry, artificial kidney device to remove nitrogenous waste product from the blood through dialysis. यानी जो हमारी आर्टि-, आर्टिफिशियल किडनी है वो एक डिवाइस है जो कि हमारे नाइट्रोजनस वेस्ट को रिमूव करती है हमारे ब्लड से थ्रू डायलिसिस। यानी जो हमारी ये आर्टिफिशियल किडनी होती है, जब ये जो है नाइट्रोजनस वेस्ट को रि-, रिमूव करती है हमारे बॉडी से, उस प्रोसेस को क्या नाम दे देते हैं, डायलिसिस। क्या नाम, डायलिसिस। ध्यान देना, डायलिसिस। अब देखिए यहाँ पे artificial kidney contain a number of tube, इसमें बहुत सारे ट्यूब लगे रहते हैं। यहाँ पे आप देखिए, ये देखिए कितने सारे यहाँ पे ट्यूब्स इस तरह से लगे होते हैं। कलर दिख ही नहीं रहा होगा। तो देखिए यहाँ पे ये बहुत सारे ऐसे ट्यूब्स लगे हुए हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से contain number of tubes with a semi permeable lining. ध्यान देना, एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्या ये मतलब ट्यूब जो होते हैं ये कैसी लाइनिंग होती है, इसमें semi permeable suspended in a tank filled with dialysing fluid. अब यहाँ पे देखिए ये है, ये यहाँ पे टैंक की बात जो कर रहा है ये है, ये है हमारा, इसकी बात कर रही है यहाँ पे।
तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो, हो जाएगा, tank filled with dialysing fluid, यानी इसमें क्या होता है, डायलाइजिंग फ्लूइड होता है। This fluid है the same osmotic pressure as blood, यानी जितनी ब्लड की ऑस्मोटिक प्रेशर होती है उतनी ही इस डायलाइजिंग फ्लूइड की ऑस्मोटिक प्रेशर होती है, तो इसको ध्यान रखना। Except that it is devoid of nitrogenous waste, दोनों का यहाँ पे ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है, लेकिन जो यहाँ पे ये डायलाइजिंग फ्लूइड है इसमें क्या नहीं है, डिवॉइड, डिवॉइड मीन्स कमी है नाइट्रोजनस वेस्ट की, यहाँ पे कोई भी नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं है। The patient blood is passed through these tube, यहाँ पे देखिए जो ये ब्लड यानी ये जो पेशेंट है इसका ब्लड जो है यहाँ पे ऐसे लाया जाता है, इस ट्यूब से होके जो है ये जाता है। और फिर देखिए आगे क्या होता है, तो फिर, फिर यहाँ पे during this passage waste product from the blood pass into dialysing fluid by diffusion. यहाँ पे कौन सी प्रोसेस होती है, डिफ्यूजन प्रोसेस होती है, जिसके थ्रू ये यहाँ पे, यहाँ पे कौन सी प्रोसेस हुई, डिफ्यूजन। तो यहाँ पे क्या हो गया, the purified blood is pumped back into the patient. तो यहाँ पे जो है डिफ्यूजन के थ्रू ये जो यहाँ से ये डिफ्यूजन के थ्रू कहाँ पे आ गए, ये आ गए डायलाइजिंग फ्लूइड में, और जो हमारा ब्लड था वो वापस जो है यहाँ से होते हुए वापस भेज दिया गया। अब ऐसा तो है नहीं कि ब्लड को निकालते रहो निकालते रहो, फिर तो वो तो ऐसे ही मर जाएगा। तो यहाँ से जब ब्लड ऐसे आता है, यहाँ पे ये डिफ्यूजन के थ्रू यहाँ डायलाइजिंग फ्लूइड में आ जाता है, जो भी नाइट्रोजनस वेस्ट होंगे यहाँ पे, और उसके बाद हमारा जो ब्लड होता है वो इस तरह से वापस शरीर में चला जाता है। This is similar to the function of the kidney. ये जो प्रोसेस है सारा बिल्कुल एक किडनी की जैसे ही होता है, लेकिन, लेकिन क्या, but it is different since there is no reabsorption. तो अभी मैंने आपको बताया जो हमारी किडनी होती है वहां पे क्या होता है, जब यूरिन फॉर्मेशन होता है तो वहां पे रीएब्जॉर्प्शन होता है, जो मैंने आपको अलमारी साफ करने का एग्जाम्पल दिया। तो लेकिन यहाँ पे जो ये आर्टिफिशियल किडनी होती है यहाँ पे ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं होता है कि वहां से कुछ रीएब्जॉर्ब कर सकें, यानी यहाँ से जो जो फिल्टर होना है सारा कुछ फिल्टर हो जाएगा, यहाँ से कुछ भी रीएब्जॉर्ब नहीं होगा। यानी आपके अलमारी से आप एक बार सारा सामान फेंक दिए तो फेंक दिए, दोबारा उसको वहां पे नहीं रख सकते हैं। तो ये है हमारी आर्टिफिशियल किडनी। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे मैंने आपको क्या बता दिया, this is similar function of kidney but it is different since there is no reabsorption involve normally in a healthy human. अब क्या बोल रहा है, नॉर्मली एक हेल्दी ह्यूमन में the initial filtrate in the kidney is about 180 litre per day. यानी अभी मैंने इनिशियल फिल्ट्रेट आपको बताया था, जब हमारा ग्लोमेरुलस में ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है तो वहां पे जो वेस्ट बनते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, इनिशियल फिल्ट्रेट।
तो हमारे किडनी में ये क्या होता है, प्रतिदिन 180 लीटर डेली, डेली 180 लीटर जो है यहाँ पे इनिशियल फिल्ट्रेट बनते हैं। लेकिन, लेकिन क्या, लेकिन देखिए यहाँ पे क्या, तो however the volume actually excreted is only 1 litre और 2 a day because the remaining filtrate is reabsorb in the kidney tubules. तो यहाँ पे पता क्या बोल रहा कि हमारी जो हमारी नेचुरल किडनी है वो क्या करती है, वो प्रतिदिन वहां पे 180 litre per day initial filtrate बनता है, जबकि उसमें से मात्र 1 लीटर या फिर 2 लीटर पर डे यूरिन एक्सक्रीट किया जाता है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता है। ऐसा क्यों नहीं होता है? क्योंकि यहाँ पे कोई भी रीएब्जॉर्प्शन नहीं पाया जाता, जबकि हमारी जो आर्ट-, जो हमारी नेचुरल किडनी होती है वहाँ पे रीएब्जॉर्प्शन पाया जाता है। इसलिए 180 लीटर फिल्ट्रेट इनिशियल फिल्ट्रेट बनने, बनने के बाद भी मात्र उसमें से 1 लीटर या फिर 2 लीटर अ डे जो है एक्सक्रीट किया जाता है। बाकी सब क्या हो जाते हैं, रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स आर्टिफिशियल किडनी में ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि अपना प्रॉपर ध्यान रखिए, यहाँ पे स्ट्रेस मत लेना, नहीं तो अदरवाइज आप मेंटली भी जो है परेशान हो जाएंगे, फिजिकली भी परेशान हो जाएंगे, फिर एग्जाम वैसे भी नहीं अच्छे से होगा हमारा। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको टेंशन नहीं लेना है, अच्छे से पढ़ते जाइए। मैं आपको सारा चैप्टर कंप्लीट करा ही दूंगी, बाकी यहाँ पे क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करा दूंगी, और हमको सिलेबस में जितना दिया है उतना हम कंप्लीट तो कर लेंगे, अब बाकी भगवान के ऊपर छोड़ देंगे सब कुछ। ऐसा नहीं है भगवान के ऊपर इंसान तभी छोड़ता है ना जब वो मेहनत करता है। हम तो मेहनत कर ही रहे हैं, इतना सारा मेहनत कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, हमारा काम है मेहनत करना, बाकी भगवान का काम है रिजल्ट देना। तो फ्रेंड्स पॉजिटिव रहिए। देखिए यहाँ पे हम ये सब चीज़ें इसीलिए पढ़ते हैं ताकि हम अपने आप को कोई नुकसान ना पहुंचाएं अपने। अब देखिए मैं आपको इसके नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर में क्या पढ़ाने वाली हूँ, ब्रेन, हमारा ब्रेन, हमारा इम्पल्स, हमारा जो भी रिफ्लेक्स एक्शन है, तो ये सब हम नेक्स्ट अपने लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। तो आप जो है इसको पहचानिए, आप क्या हो, आप एक साइंस टीचर बनने वाले हो, तो आपको ये समझ आना चाहिए कि हमको एक पॉजिटिव, मतलब एक पॉजिटिव पर्सन बनना है। तो अगर हम ही ऐसे स्ट्रेस लेने लगेंगे तो कैसे काम बनेगा, नहीं बनेगा। तो फ्रेंड्स स्ट्रेस नहीं लेना है, जो होना वो तो होना ही है। हमारे स्ट्रेस लेने से वैसे भी कुछ नहीं होगा, और अगर हम स्ट्रेस लेंगे जो हमारा अच्छा काम होना होगा वो भी गड़बड़ हो जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे एक और कॉन्सेप्ट दिया है हमारे यहाँ पे एनसीईआरटी में, तो इसको भी एक बार पढ़ लेते हैं ऐसे ही। देखिए ऑर्गन डोनेशन, इसको भी पढ़ लेते हैं। Organ donation is a generous act of donating, यानी बहुत ही अच्छा काम है। Organ to a person who suffered from non function of organ, यानी कोई एक ऐसा व्यक्ति है जिसका कोई अंग जो है, कोई ऑर्गन जो है वो काम नहीं कर रहा है, तो हम उसको ऑर्गन डोनेशन कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा काम माना जाता है। Donation of an organ may be done by the consent of donor and his her family, यानी जो जिसको अंगदान करना है उसके फैमिली से या फिर उससे क्या, क्या लेनी चाहिए, आपको परमिशन उसकी होनी चाहिए, उसके फैमिली की भी परमिशन होनी चाहिए। तो यहाँ पे हो सकता है स्टेटमेंट वाइज अगर बाई चांस क्वेश्चन दे दे तो ये हमको आना चाहिए। Anyone regardless of age और gender can become an organ and tissue donor, यानी कोई भी हो, यहाँ पे बोला जा रहा है कि ऐसा नहीं है कि एज रेस्ट्रिक्शन ऐसा कुछ है, यहाँ पे मतलब कोई किसी भी एज का हो, किसी भी जेंडर का हो, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, दस साल का हो, बीस साल का हो, त-, तीस साल का हो, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता, वो ईजिली जो है ऑर्गन का या फिर टिश्यू का डोनेट कर सकता है। Organ transplant can save और transform the light life of a person, यानी जो अगर हम किसी को अंगदान करते हैं, ऑर्गन ट्रांसप्लांट करते हैं, तो वो किसी की लाइफ को बचा सकता है या फिर किसी भी, किसी के भी लाइफ को, किसी भी व्यक्ति के लाइफ को चेंज कर सकता है। ट्रांसप्ला-, transplantation is required because recipient organ has been damage और फेल्ड बाय डिजीज। यहाँ पे हमको अंगदान की ज़रूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि जो रिसिपिएंट है, जो कह सकते हैं जो व्यक्ति है जिसको डोनेट करना है, उसके ऑर्गन्स क्या हो गए हैं, डैमेज हो गए हैं या फिर फेल हो गए हैं या फिर डिजीज या इंजरी से किसी भी तरह से वो हार्म हो गए हैं। यानी यहाँ पे हम देखते हैं ना, बोलते हैं कि उनकी किडनी फेल हो गई और लंग्स खराब हो गए, इस तरह से सुनते रहते हैं। तो यहाँ पे उनको हम दान कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ट्रांस, अ, हाँ, in organ transplantation organ is surgically removed from one person organ donor, यानी यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जब हम आर-, यहाँ पे ट्रांसप्लांटेशन करते हैं यानी अंगदान करते हैं, तो यहाँ से ऑर्गन को सर्जिकली, सर्जिकल मेथड से जो है रिमूव किया जाता है उस पर्सन से, कौन से पर्सन से, जिसके ऑर्गन को डोनेट करता है, and transplanted to another person, जो रेसिपिएंट है जिसको देना है उसमें क्या कर दिया जाता है, ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। कॉमन ट्रांसप्लांटेशन इंक्लूड, यानी इसमें कौन-कौन से ट्रांसप्लांटेशन इंक्लूड हो सकते हैं, जैसे कॉर्निया, अगर किसी की आंखें खराब हो गई, किडनी, किसी की किडनी खराब हो गई, heart, liver, pancreas, lungs, intestine and bone marrow. तो ये सब क्या है फ्रेंड्स, इन सब, ये सब कॉमन ट्रांसप्लांटेशंस हैं जिनको हम ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। तो देखिए इसके अलावा अगर बाई चांस ये क्वेश्चन एग्जाम में आया, इसके अलावा कुछ भी नाम वो दे दे तो मत मानना, क्योंकि एनसीईआरटी में जितना लिखा वही इनफ है। तो यहाँ, यहाँ पे क्या-क्या बोला है, किस किस चीज़ का ट्रांसप्लांटेशन हो सकता है, कॉर्निया का हो सकता है जो कि हमारे आईज में होता है, इसको हम पढ़ेंगे। कॉर्निया हो गया, किडनीज हो गई, हार्ट हो गए, लीवर हो गया, पैंक्रियाज हो गया, लंग्स हो गया, इंटेस्टाइन्स हो गया एंड बोन मैरो हो गया। तो यहाँ पे इन सबका हम ट्रांसप्लांटेशन कर सकते हैं। Most organ and tissue donation occur just after the donor has died और when the doctor declare a person brain dead.
तो यहाँ पे देखिए आगे क्या लिखा है, most organ and tissue donation occur just after the donor has died. यहाँ पे बहुत सारे मतलब ऐसे ऑर्गन हैं, मोस्ट ऑर्गन यानी अधिकांश ऑर्गन ऐसे हैं और बहुत सारे ऐसे टिश्यू हैं जिनका डोनेशन कब किया जाता है, just after the donor has died. यानी जो डोनर है जिसको डोनेट करना है उसके जस्ट मतलब वो अभी तुरंत मरा है, तुरंत ही उसके जिस भी बॉडी पार्ट को मतलब ट्रांसप्लांट करना है तुरंत उसको काट के उसको ले जाके फिट कर दो। यानी क्या बोल रहा कि मोस्ट ऑफ द ऑर्गन ऐसे होते हैं जिनको उस डोनर के बस जस्ट मरने के बाद ही यहाँ पे ट्रांसप्लांट किया जाता है। और when the doctor declare a person has brain dead, या फिर जब डॉक्टर ये बोल देते हैं कि इसका ब्रेन जो है वो डेड हो चुका है। बट लेकिन some organ such as kidney, part of liver, lungs, यहाँ पे क्या क्या बोला है, kidney, liver, lungs etc and tissue can be donated while the donor is alive. लेकिन बहुत सारे ऐसे भी ऑर्गन्स होते हैं जैसे किडनी हो गया, पार्ट ऑफ लीवर हो गया, लंग्स हो गया, टिश्यू हो गए, इनको जब डोनर अलाइव है फिर भी डोनेट किए जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसको भी आप याद रख लेना। कभी-कभी हम यहाँ पे यही गलती कर देते हैं, एनसीईआरटी से सब कुछ पढ़ लेते हैं लेकिन इस तरह से जो भी बॉक्स वगैरह में दिए रहते हैं इसको पढ़ना भूल जाते हैं और पता चलता है कि क्वेश्चन यहीं से बना दिए जाते हैं। तो एनसीईआरटी से कुछ भी छोड़ना नहीं होता। अगर आप भी एनसीईआरटी पढ़िए तो इन सारे टॉपिक्स को जरूर पढ़ा करिए, ये सब अच्छे होते हैं और इंटरेस्टिंग भी होते हैं। एनसीईआरटी में एक एक लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, यहाँ पे कुछ भी फालतू नहीं लिखा रहता है। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो में ही तक, बहुत ही लंबा लेक्चर हो गया, ये बहुत ही लंबा चैप्टर था और यहाँ पे ये होता है ख़त्म। और अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे हमारा केमिकल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, जहाँ पे हम plant hormone, animal hormone, plant growth ये सब पढ़ने वाले हैं। तो अच्छे से पढ़ेंगे, बिंदास होके पढ़ेंगे, क्या ही टेंशन है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में यहीं तक, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.